क्या 12 अगस्त को रात नहीं होगी? क्या 12 अगस्त की रात में भी दिन की तरह गुजाला होगा? क्या 12 अगस्त से स्रिष्टी का उल्टा चक्र शुरू हो रहा है? जी हाँ, फेस्बुक से लेकर वाटसप तक में इस तरह की पोस्ट वाइरल हो रही है सबूत के तौर पर कई जगों पर अखबारों की कटिंग भी शेर की जा रही है इन वाइरल पोस्ट में दावा किया जा रहा है कि 12 अगस्त को रात होगी ही नहीं दावा ये भी है कि 96 साल पहले भी ऐसा हुआ था और अब एक बार फिर से ऐसा होगा 12 अगस्त को रात नव होने का दावा करने वाले मेसेज में नासा का हवाला देकर कहा जा रहा है कि इतिहास में पहली बार ऐसा चमतकार हो रहा है इस दिन से स्रिष्टी का उल्टा चक्र शुरू हो रहा है साथ ही ये दावा भी किया जा रहा है कि जिसने भी रात में दिन जैसा ये नजारा देखने की कोशिश की उसे भयंकर नुकसान होगा लेकिन इसका सच क्या है? क्या ये पूरी तरह जूटा मैसेज है या फिर इस मैसेज की कोई सच्चाई है? क्या सच्च में सुरज 12 अगस्त को अपनी चाल बदलने वाली है? क्या सच्च में सूरज 12 अगस्त की शाम को ढलने से इनकार कर देगा? यह पिन्द गिरते हैं ये उलका पिन्द एक के बाद एक जब आस्मान से गिरते हैं तो उजाला चा जाता है इसी वज़ा से रात में थोड़ा उजाला दिखेगा ये सच नहीं है कि 12 अगस्त को रात होगी ही नहीं लेकिन हाँ उलका पात की वज़ा से रात में थोड़ा थोड़ा उजाला होगा साथ ही हम यहां ये भी साफ कर दें कि एतिहास का सबसे बड़ा उलकापात नहीं होने वाला है इससे पहले भी कई बार मेटे और शार की घटनाएं हो चुकी है जब रात में अचानक से उजाला छा गया लिहाजा इसमें चमतकार जैसी कोई बात नहीं है इससे किसी को कोई नुकसान नहीं होगा और आप बड़े आराम से निश्चित रह सकते हैं